हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है KNOWLEDGE PARK YouTube channel पे। दोस्त, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जम्मू कश्मीर और लद्दाख से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उसको हम इस वीडियो में उसको डिस्कस करेंगे। आपको पता है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों ही हमेशा न्यूज़ में बने रहते हैं, ठीक है, सुर्खियों में बने रहते हैं, इसलिए एग्जाम में भी जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी सुर्खियों में रहने वाले क्वेश्चन ही रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो कमेंट और लाइक करना मत भूलिएगा। पहला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश कब बने? तो ये बने ऑप्शन नंबर बी, 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश बने। और जो ऑप्शन नंबर ए है 5 अगस्त 2019, इसी डेट को ये घोषित किए गए थे, ठीक है, बने 31 अक्टूबर को, बट घोषणा कब हुई थी? 5 अगस्त 2019 को। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल कौन नियुक्त किए गए? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आने वाले एग्जाम में जरूर देखा जाएगा ये, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर के जो पहले उपराज्यपाल हैं वो नियुक्त किए गए option number C Girish Chandra Murmu को, ठीक है। गिरीश चंद्र मुर्मू जो है जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल, इसी को क्या बोलते हैं? एलजी, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है, लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल कौन बने? तो ये बने हमारे option number B Radha Krishna Mathur, ठीक है। लद्दाख के कौन बने हैं? राधा कृष्ण माथुर जी बने हैं। अगला है, भारत में वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेश की संख्या कितनी हो गई है? तो दोस्त, पहले हमारी कितने केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या 7 थी, अब ये बढ़ करके 9 हो गई है। और इसी के साथ जो राज्य हमारे कितने थे? 29 राज्य थे, अब घट करके कितने हो गए? 28 हो गए हैं। अगला है, भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? तो दोस्त, भारत का जो सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है वो बना है हमारा लद्दाख, ठीक है। तो जान लेते हैं कौन कौन से हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं और उनकी राजधानी भी जान लेते हैं। पहला है हमारा जम्मू कश्मीर, ठीक है। जम्मू कश्मीर की दो राजधानियां हैं। पहला हमारी है श्री, श्रीनगर जो ग्रीष्मकालीन है, और जम्मू कश्मीर शीतकालीन है, ठीक है। दूसरा हमारा लद्दाख है जिसकी कैपिटल है लेह। तीसरा दिल्ली, दिल्ली की कैपिटल नई दिल्ली है। पुदुचेरी की पुदुचेरी है। लक्षद्वीप की कारावती है। अंडमान निकोबार की पोर्ट ब्लेयर है। दादरा एवं नगर हवेली की सिलवासा है। दमन दीव की दमन है और चंडीगढ़ की चंडीगढ़ है।
नेक्स्ट हमारा है, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो फ्रेंड जो दिल्ली है वो जनसंख्या के आधार पर सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। नेक्स्ट हमारा है, वर्तमान में जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में जिलों की संख्या कितनी है? तो फ्रेंड जम्मू कश्मीर में जो जिलों की संख्या है वो है ऑप्शन नंबर बी 22। ठीक है, पहले 20 थी, अब ये बढ़ करके 22 हो गई है। दो जिले कौन कौन से जोड़े गए हैं? पहला जिला है मीरपुर और दूसरा है मुजफ्फराबाद। नेक्स्ट है, वर्तमान में लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में जिलों की संख्या कितनी है? तो फ्रेंड जिलों की संख्या है दो। कौन कौन सी? कारगिल और लेह। नेक्स्ट है, वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो फ्रेंड भारत का जो सबसे बड़ा जिला है वो है लेह। इसके पहले जो जिला था वो था कच्छ का रण, ठीक है, और सबसे छोटा जिला कौन सा है? माहे। नेक्स्ट हमारा है, जम्मू कश्मीर की सीमा कितने प्रदेशों से लगती है? ठीक है, कितने प्रदेशों से जम्मू कश्मीर की सीमा लगती है? तो ये लगती है तीन, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और लद्दाख, जिसमें दो हिमाचल प्रदेश और पंजाब, ठीक है, स्टेट हैं, और लद्दाख हमारा क्या है? केंद्र शासित प्रदेश है। नेक्स्ट हमारा है, लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश की सीमा कुल कितने प्रदेशों से लगती है? तो फ्रेंड ये लगती है हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर से, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, दो प्रदेशों से लगती है। अगर ये पूछेगा कि कितने केंद्र शासित प्रदेशों से लगती है तो एक। नेक्स्ट हमारा है, वर्तमान भारत में वर्तमान में कितने राज्यों में विधान परिषद है? बढ़िया क्वेश्चन है दोस्त, तो जान लेते हैं कौन कहाँ कहाँ विधान परिषद है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा, छः। कहाँ कहाँ पर है हमारा है ये उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, तेलंगाना, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट हमारा है, जम्मू कश्मीर राज्य का विशेष राज्य का जो दर्जा है कब समाप्त किया गया? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका होगा ऑप्शन नंबर सी, 5 अगस्त 2019 को ये दर्जा जो विशेष दर्जा था 35A और 370, ठीक है, ये दोनों ही विशेष दर्जा देता था जम्मू कश्मीर को, ये समाप्त कर दिया गया 5 अगस्त 2019 को ये दर्जा समाप्त कर दिया गया।
नेक्स्ट हमारा है, जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में किस विधेयक के द्वारा बांटा गया? ये भी इंपॉर्टेंट है, ये बांटा गया ऑप्शन नंबर बी, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक। ठीक है, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक ये लोकसभा और राज्यसभा में अमित शाह जी के द्वारा पेश किया गया था। तो आज के जो क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो गए। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कीजिए। Thank you.